दोस्तों, आपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबा दें, क्योंकि हम लाते रहते हैं नए नए business ideas और नई नई जानकारी केवल आपके लिए।
आज हम जरूर बताएंगे एक ऐसे बिजनेस आइडिया के बारे में जिसको आप करके महीना में दो से अढ़ाई लाख रुपया आराम से कमा सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको पूरी डिटेल से बताएंगे कि ये बिजनेस क्या है, ये बिजनेस कैसे करेंगे, इसमें कौन कौन से मशीन खरीदना होगा, इसके लिए कौन कौन से रॉ मटेरियल की जरूरत होगी, ये मशीन कहाँ से खरीदेंगे, इसका ट्रेनिंग कहाँ से लेंगे, इसका मार्केटिंग कहाँ करेंगे, ये प्रोडक्ट जब तैयार करेंगे तो ये सब पूरी डिटेल से हम इस वीडियो में बताएंगे। इस बिजनेस में कितना इन्वेस्ट करना पड़ेगा, इससे कितना प्रॉफिट कर सकते हैं, सब हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं।
कील निर्माण का उद्योग एक लंबे समय तक चलने वाला उद्योग है। इस उद्योग के लिए कुछ बड़े आयोजन की आवश्यकता होती है। इसके लिए विशेष तरह के मशीन की आवश्यकता होती है। इस वीडियो में हम आपको कच्चे पदार्थ और मशीनरी की पूरी जानकारी देंगे। कील बनाने के लिए आवश्यक सामग्री। इसके लिए काम आने वाली आवश्यक सामग्री में नेल वायर है। इसका प्रयोग करके विभिन्न तरह के कील बनाए जाते हैं। ये वायर अलग अलग क्रॉस सेक्शन में पाया जाता है, अतः अपने द्वारा बनाए जाने वाले कील के अनुसार वायर खरीद लें। कील बनाने के लिए आवश्यक सामग्री कहां से खरीदें, ऑनलाइन वेबसाइट का लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। कील बनाने के लिए मशीनरी। नेल मेकिंग मशीन थोड़ी महंगी आती है, किंतु एक बार यदि ये मशीन बैठा ली जाए तो एक लंबे समय तक कील बनाई जा सकती है। ये मशीन पूरी तरह से स्वचालित होती है, जिसे आसानी से नियंत्रित और नियमित किया जा सकता है। कील का निर्माण मुख्यतः दो तरह की मशीन से होता है। एक में कील बनती है और दूसरे मशीन में ये पॉलिश किया जाता है। ये दोनों मशीन एक सेट में आते हैं। आप इन मशीनों को ऑनलाइन वेबसाइट के माध्यम से खरीद सकते हैं। वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब मैं आपको कील बनाने की प्रक्रिया बताती हूँ। मशीन स्वचालित होने की वजह से कील बनने की प्रक्रिया बहुत आसान हो जाती है। मशीन के सामने वायर का डायल इस तरह से सेट किया जाता है कि वह घूम सके। वायर का एक हिस्सा नेल मेकिंग मशीन में लगा दिया जाता है। मशीन के चलने पर उस वायर से कीलें खुद ब खुद बननी शुरू हो जाती हैं। एक मिनट में कम से कम ढाई सौ से तीन सौ पीस कीलें बनती जाती हैं। कील की पॉलिशिंग। इसके बाद बनी हुई कीलों को पॉलिशिंग मशीन में डालना पड़ता है। पॉलिशिंग से कीलें नई दिखने लगती है। इसमें लकड़ी की भूसी का प्रयोग होता है। इसके बाद किसी तरह के लुब्रिकेंट का भी प्रयोग कर सकते हैं।
कील बनाने का व्यापार शुरू करने में लागत, इसमें उपयोग होने वाले नेल वायर की कीमत तीस हजार से चालीस हजार प्रति टन है और मशीन सेट की कीमत कम से कम चार से पाँच लाख तक की होती है। इस तरह से व्यापार शुरू करने के लिए कम से कम दस लाख रुपए की जरूरत होती है, जिसमें इलेक्ट्रिसिटी सेटअप, मशीनरी आदि सभी चीजें शामिल होता है। इस व्यापार को शुरू करने के लिए आपको हजार स्क्वायर फीट की आवश्यकता पड़ सकती है। कील बनाने के व्यापार के लिए लाइसेंस, इसके लिए आवश्यक लाइसेंस लेना बहुत आवश्यक है, क्योंकि इस उद्योग में पूरा मशीनरी सेटअप हो जाता है। लाइसेंस के लिए अपने लोकल अथॉरिटी को आवेदन पत्र दिया जा सकता है। यहाँ से बहुत जल्द आपको लाइसेंस प्राप्त हो जाएगा। कील की पैकेजिंग, इसके पैकेजिंग के लिए जूट के बोरे का प्रयोग बहुत अच्छा होता है। कीलें नुकीली होती है, अतः प्लास्टिक के बैग्स के फटने का डर रहता है। पैकेजिंग के समय बाजार के विभिन्न हार्डवेयर दुकानों में दिया जाने वाली मात्राओं को ध्यान में रखें। उन्हीं मात्राओं के अकॉर्डिंग पाँच किलो और दस किलो का पैकेट तैयार करें। कील बनाने के व्यापार में मुनाफा, आठ घंटे रोज मशीन चलने पर दिन भर कम से कम पाँच सौ से छह सौ किलो कीलें बनाई जा सकती हैं। यदि सभी तरह की मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट छोड़ दी जाए तो प्रति किलोग्राम पर पाँच से छह रुपए का लाभ प्राप्त होता है। इस तरह महीने भर में साठ हजार से सत्तर हजार तक कमाया जा सकता है। कील बनाने के व्यापार की मार्केटिंग, इसकी मार्केटिंग हार्डवेयर मार्केट में की जा सकती है। अतः शहर के सभी बड़े और छोटे हार्डवेयर दुकानों में शुरू में जरा सस्ते दाम पर बेचना सही रहता है। मार्केट पकड़े जाने पर पुनः बाजार की कीमत पर अपना प्रोडक्ट बेचा जा सकता है। दोस्तों, अगर आपको कुछ भी पूछना हो इस वीडियो के बारे में, आप हमारे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। हम आपकी मदद करने के लिए हमेशा ही तैयार हैं। हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल business ideas को सब्सक्राइब करना ना भूलें।